विनेश फोगाट का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें विनेश ने सनसनीखेज दावा किया है कि दिल्ली पुलिस पहलवानों का एनकाउंटर करना चाहती है। तो 28 मई को जंतर मंतर पर महिला पहलवानों को दिल्ली पुलिस ने कैसे घसीटा, आपने तस्वीरें देखी। लेकिन ऐसा लगता है कि मानो शाह की पुलिस का मन अभी नहीं भरा है। इनकी मंशा क्या है, समझना मुश्किल है। आपको बता दें कि विनेश फोगाट ने फेसबुक लाइव किया और वो वीडियो अब सोशल मीडिया पर सनसनीखेज दावे के साथ वायरल हो रहा है। विनेश फोगाट का कहना है कि दिल्ली पुलिस पहलवानों का एनकाउंटर करना चाहती है। क्या कुछ कहा है विनेश ने, आप वीडियो देखिए। इसके बाद ये वीडियो कब का है और दिल्ली पुलिस पर एनकाउंटर करने के आरोप क्यों लग रहे हैं, हम आपको बताते हैं।
गाड़ी में एक ड्राइवर दो पीएस हो सकते हैं, दो गाड़ियों में दस लोग क्यों चल रहे हैं? एनकाउंटर करना चाहते हो क्या?
आप आप हमारी आप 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 मैम मैम आप आप हमारे साथ पीएसओ है।
मारना चाहते हो क्या? नहीं, फिर क्या? आपकी ड्यूटी है?
ये सर है ये सर है ये सर है।
आपकी ड्यूटी है? नहीं नहीं,
आप हो।
एक सेकंड सुनो। हाँ बताओ, आपकी ड्यूटी हमारे साथ है? आपकी ड्यूटी हमारे साथ है? लिखित में दिखाओ, लिखित में दिखाओ। हमने एक ही पीएसओ साइन किया था, हमने एक ही पीएसओ साइन किया था।
तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि हाईवे पर रोककर बाकायदा विनेश फोगाट ने फेसबुक लाइव किया है। विनेश कहती हुई साफ सुनाई दे रही है, उनका कहना है कि एक गाड़ी में दो पीएसओ और एक ड्राइवर हो सकता है, लेकिन दो गाड़ियों में दस लोग लगकर आखिर क्यों चल रहे हैं भाई? आपके पास लिखित आदेश है, ये दिल्ली पुलिस हमारा पीछा क्यों कर रही है? जैसे ही लिखित आदेश विनेश फोगाट पुलिस वालों से मांगती है, वहां पर जो महिला पुलिसकर्मी मौजूद होती है वो सकपका जाती है। लिखित आदेश तो नहीं दिखा पाती है, लेकिन आप वीडियो में देख सकते हैं कि लगातार बहस करती रहती है। इस लंबे चौड़े वीडियो में जब कहा गया है विनेश फोगाट की तरफ से कि क्या आप हमारा एनकाउंटर करना चाहते हैं, तो दिल्ली पुलिस की जो भी वहां पर कर्मी होते हैं वो सकपका जाते हैं, किसी तरह का कोई जवाब नहीं दे पाते हैं, क्योंकि विनेश फोगाट को ये समझ में नहीं आता है कि आखिर क्यों दो गाड़ियों में दसियों पीएसओ भरकर उनका पीछा कर रहे हैं। लगातार वो सवाल करती हैं कि आदेश दिखाइए, आदेश दिखाइए, लेकिन दिल्ली पुलिस जो वहां पर मौजूद होती है वो किसी तरह का कोई आदेश नहीं दिखा पाती है। और तो और तर्क ये दिया जाता है कि अगर आप चाहती हैं कि हम आपका पीछा ना करें तो आप हमें अपनी गाड़ी में बैठा लीजिए। इस पर विनेश फोगाट कहती हैं कि हमने एक पीएसओ के लिए साइन किया था और हमारी गाड़ी में बिल्कुल जगह ही नहीं है, तो हम बैठा कहाँ से लेंगे? और इतनी भारी मात्रा में सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर यह है कि हमारा पीछा करने का मतलब क्या बनता है।
क्या आप हमारा एनकाउंटर करना चाहते हैं? ये वो वीडियो है जो कि अब सोशल मीडिया पर कई सवालों के साथ वायरल हो रहा है, क्योंकि दिल्ली पुलिस की जो सकपकाहट है वो अपने चरम पर है। ये लोग क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कितना भारी कंफ्यूजन है आपको बताऊंगी, लेकिन पहले आप खबर देखिए प्रभा साक्षी की। इसमें लिखा हुआ है कि दिल्ली से रवाना हुए पहलवान विनेश फोगाट ने एफबी लाइव के दौरान लगाया एनकाउंटर करने का आरोप। तो ये वीडियो जो मैंने आपको दिखाया है फेसबुक लाइव का, ये है तो उनतीस मई का, लेकिन अब वायरल हो रहा है क्योंकि दिल्ली पुलिस की मंशा पर सवाल खड़े हो रहे हैं। पहले तो विनेश फोगाट ने आरोप लगाए थे, लेकिन अब आप देखिए कि सवालों के साथ ये वीडियो निकलकर सामने आया है और दिल्ली पुलिस से सवाल किए जा रहे हैं कि क्या दिल्ली पुलिस बड़ा खेल करने वाली है, क्या दिल्ली पुलिस बीजेपी सांसद को बचाने के लिए पहलवानों का एनकाउंटर तक कर सकती है। इस तरह के सवाल इसलिए किए जा रहे हैं क्योंकि दिल्ली पुलिस के हवाले से एक खबर चलाई गई और इस खबर का खंडन के बाद से बवाल मच चुका है। खबर हमने आपको दिखाई, एक बार फिर से आपको बता देती हूँ। खबर देखिए नव भारत टाइम्स की, इसमें लिखा हुआ है कि अब तक हमें बृजभूषण सिंह को गिरफ्तार करने के लिए पर्याप्त सबूत नहीं मिले। पंद्रह दिनों के भीतर हम कोर्ट में अपनी रिपोर्ट दाखिल करेंगे। ये चार्जशीट या अंतिम रिपोर्ट हो सकती है दिल्ली पुलिस के सूत्रों के हवाले से एएनआई। तो एएनआई ने ये खबर चलाई दिल्ली पुलिस के सूत्रों के हवाले से। कहा गया कि हमें, हमारे पास अभी तक कोई सबूत ही नहीं है कि हम बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार कर सके और पंद्रह दिन में हम अपनी रिपोर्ट भी दाखिल कर देंगे। तो कल ही आप जानते हैं कि किसानों ने किस तरीके से चुनौती देते हुए कहा कि पांच दिन का समय है, कार्रवाई कर लो। और आज ही आप देखिए ये बयान निकलकर सामने आया कि अभी तक तो कोई सबूत ही नहीं है कि बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार किया जाए। पहली बात यहाँ पर यह है। और आपको बता दूं कि जब महिला पहलवानों का जो पॉक्सो एक्ट लगाया गया है, उसमें नाबालिग भी बताए जा रहे हैं, उनका बयान ही अपने आप में सबूत है। तो बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार करने के लिए इनको अभी तक कोई सबूत ही नहीं मिला है। और आप देखिए इनका कहना है कि कोई साक्षी नहीं है, इस तरह की खबर निकलकर सामने आई और वो भी दिल्ली पुलिस के हवाले से एएनआई ने चलाई और एएनआई के बाद तमाम मीडिया संस्थानों ने चला दी। जैसे ही पता चला कि दिल्ली पुलिस पर कई सवाल खड़े होने लगे हैं, बवाल मच चुका है, खेला करने के आरोप लग रहे हैं, तो दिल्ली पुलिस ने इस खबर को ही खंडन कर दिया। ट्वीट किया गया दिल्ली पुलिस की तरफ से कि ये जो खबर चलाई जा रही कि हमारे पास बृजभूषण को गिरफ्तार करने के लिए कोई सबूत नहीं है, ये खबर गलत है। और उसके साथ ही लिखा गया कि जो हमारी इन्वेस्टिगेशन है वो काफी ज्यादा संवेदनशील मोड़ पर है, इसलिए इस तरह की खबरें ना चलाई जाए। लेकिन बाद में ऐसा ना जाने क्या हुआ कि दिल्ली पुलिस ने इस ट्वीट को डिलीट कर दिया। और इस ट्वीट के डिलीट होने के साथ ही दिल्ली पुलिस पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि ये खबर किसी और ने नहीं बल्कि एएनआई ने ही चला दी थी। अब यहाँ पर सवाल ये है कि एएनआई ने चला दी थी, सरकारी एजेंसी है उसने चला दी थी, इसलिए इस खबर को डिलीट कर दिया गया है, या फिर कि ये जो खंडन दिल्ली पुलिस की तरफ से किया गया था इसको इसलिए डिलीट किया गया है क्योंकि दिल्ली पुलिस सवालों के घेरे में आ गई। सवाल ये भी किया जा रहा है कि क्या दिल्ली पुलिस ने जो स्क्रिप्ट तैयार की थी वो पहले ही लीक हो गई, क्योंकि एएनआई ने बताया कि दिल्ली पुलिस का कहना है कि कोई भी सबूत नहीं मिला है, बृजभूषण को गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। उसके बाद उसको डिलीट कर देना, उसका खंडन करना, क्या खेला चल रहा है समझना थोड़ा सा मुश्किल है। पूरा टोटल का खबर का अगर लब्बो लबाब मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि दिल्ली पुलिस के हवाले से एएनआई ने एक खबर चलाई और उस खबर का खंडन दिल्ली पुलिस ने किया, लेकिन न जाने ऐसा क्या हुआ कि मात्र आधे घंटे के ही अंदर दिल्ली पुलिस ने अपना जो खंडन वाला डिलीट ट्वीट था उसको डिलीट कर दिया। अब ये वीडियो भी वायरल होने लगा है, लोग सवाल करने लगे हैं कि इन लोगों ने एक स्क्रिप्ट तैयार की है बीजेपी सांसद बृजभूषण को बचाने के लिए, और ये लोग बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, इनका पूरा प्लान तैयार है। तो कथनी और करनी में जो अंतर हो रहा है दिल्ली पुलिस की, यही इनके लिए गले की फांस बन चुका है। आज का ही बयान है, बृजभूषण कह चुका है कि ये जो खेला है अभी मेरे हाथ में तो है नहीं, अब दिल्ली पुलिस कर रही है जो भी करना है। तो क्या दिल्ली पुलिस खेला ही कर रही है? कई सवाल खड़े होते हैं इस वीडियो को लेकर, इस खबर को लेकर। इस पूरे खबर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब पर दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे ऑनलाइन न्यूज इंडिया। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।